तो हमारा पार्ट बी 11th क्लास के अंदर एक टॉपिक है source of business finance. तो आप बिजनेस स्टडी को 11th क्लास का लेके मत पढ़ना, आप बिजनेस स्टडी को आप ये मत समझना कि एग्जाम जो इसके अंदर चैप्टर है, कंटेंट है, जो वर्ड है, ये सिर्फ 11th तक ही सीमित नहीं रहेगा। आपके आगे 11th 12th में जाओगे फिर से ये सारे वर्ड्स आपको मिलेंगे, first year, second year, final year, ये सारे वर्ड्स दोबारा दोबारा आएगा। हाँ, जो पार्ट हम यहाँ पे थ्योरेटिकल पढ़ेंगे वहां पे ये सारे चीजें ना हमें प्रैक्टिकल अप्लाई करना पड़ेगा रियल लाइफ में। जितने भी हम पार्ट करेंगे प्रैक्टिकल। मैंने कुछ फ्लो चार्ट बनाया है, फ्लो चार्ट के अंदर एक एक पॉइंट कवर करेंगे। पढ़ने का क्या तरीका रहेगा हमारा, मैं हर एक पॉइंट को बिल्कुल डिटेल में डिस्कशन करूंगा। उसके बाद इसके अंदर क्या-क्या चीजें आपको पढ़ना हो सकता है। देखो, एक तो आपको मीनिंग पता होना चाहिए, फीचर्स, एडवांटेज, लिमिटेशन और डिफरेंस। यही पेपर में इसी बेस पे पेपर बनेगा हमारा। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए तो आप फीचर पढ़ोगे तो इजीली समझ में आएगा, एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी समझ में आएगा, और डिफरेंस मैं सबके लिखवा के चलूंगा जिस जिसके बीच में डिफरेंस रहेगा। तो पहले मैं एक्सप्लेनेशन करूंगा, उसके बाद फीचर और एडवांटेज के सिर्फ पॉइंट और एक बार ओवरव्यू आपने पढ़ना है। मैं बुक पढ़ के और यहाँ पे रीडिंग वाला काम बिल्कुल नहीं करूंगा। मैं बिल्कुल यहाँ पे कॉन्सेप्चुअल जो इसके अंदर है, जो बुक में लिखा है, सारी पॉइंट्स को मैं बताऊंगा, आपको रिमाइंड होगा और बुक पढ़ोगे आप तो आपको इजीली पता चल जाएगा ये सारी चीजें तो हमें पता ही है। लेकिन एग्जाम में ये गलती मत करना, जैसे जैसे मैंने बताया वही एज it is. कई बच्चे क्या करते हैं, सर ने बताया था कि इस तरीके से ऐसे होता है, इस इस तरीके से, वही कहानी लिख के आ जाते हैं एग्जाम में, जिसके वजह से मार्क्स आपको पूरे नहीं, मार्क्स तो मिलेंगे तो 5 में से, लेकिन आपको कम मिलेंगे। आपको क्या करना है, जो मैं स्टोरी बना रहा हूं या फिर जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, इस कॉन्सेप्ट को तो रिमाइंड रखना है, उसी बिहाफ पे आपको क्वेश्चन और आंसर पढ़ना है और बिल्कुल रट्टे मार के नहीं लिखना। उस कॉन्सेप्ट क्वेश्चन जो भी पढ़ते हो उसमें से मेन मेन वर्ड्स को पिक करके उसको एग्जाम में जो भी आप बना के लिखना चाहते हो अपने लैंग्वेज में, चाहे आप बुक की लैंग्वेज लिखना चाहते हो, वो लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले source of business finance. Source का मतलब, सोर्स का मतलब होता है जगह, उसका हम कहां से लेके आए। सोर्स का मतलब होता है बेसिकली जगह। तो यहां पे हम किस जगह से, और फाइनेंस का मतलब होगा हमारा पैसा। इस चैप्टर में फाइनेंस का मतलब है हमारा पैसा। सोर्स का मतलब कहां से पैसा लाएं, किसके लिए, घर के लिए नहीं चाहिए हमें, हमें बिजनेस के लिए चाहिए। तो हर एक बिजनेसमैन को अपने बिजनेस चलाने के लिए पैसा चाहिए। और नॉर्मली कहा भी जाता है कि मनी बिजनेस के लिए एक ब्लड के तरीके से काम करता है। अगर आपके बिजनेस में पैसा नहीं है तो आप बिजनेस को अच्छे से रन ही नहीं कर पाओगे, दिक्कत आएगी। क्या क्या दिक्कत आ सकती है? आप अपनी न्यू ब्रांच ओपन नहीं कर सकते, आप कंपटीशन नहीं कर सकते न्यू टेक्नोलॉजी के साथ, आप अच्छे प्रोडक्ट को डिलीवर नहीं कर सकते, आप फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो बहुत सारे एम्प्लॉय की सैलरी नहीं दे सकते, बहुत सारी दिक्कत होगी। तो हर एक बिजनेस को उसके साइज के अकॉर्डिंग पैसा चाहिए। जैसे मान लो एक छोटा बिजनेसमैन है, एक दुकान है, उसको 10 लाख में उसका हो जाएगा जरूरत पूरा, और बड़े बिजनेसमैन है उसको 1000 करोड़ में भी उसका जरूरत पूरा नहीं हो रहा। तो हमें किसको कितना रुपए चाहिए उससे मतलब नहीं है, हमें सीखना है कि ये कौन-कौन से तरीके का कर्जा ले सकते हैं मार्केट से। आप सब समझना कि आप एक बिजनेस चला रहे हो और बिजनेस चलाते टाइम पे आप कहां-कहां से पैसा ले सकते हो। तो ये एक नॉलेज है, आप ये मत समझो बीएसटी पढ़ रहे हो, एक नॉलेज दे रहा हूं कि इन फ्यूचर में जब कभी भी आप बिजनेस स्टार्ट करोगे तो आपके पास कितने तरीके हैं उधार पैसे इकट्ठा करने का, या कहां-कहां से पैसे इकट्ठा कर सकते हो। अपने जेब से तो लगाएंगे ही लगाएंगे, और भी अगर बिजनेस के एक्सपेंशन के लिए पैसा चाहिए तो वो कहां-कहां से होगा, वो इस चैप्टर के अंदर हम सीखेंगे। थीम तो कोई चैप्टर नहीं है, बिजनेस चलाने वाले को पैसा कहां-कहां से लेना चाहिए वो चीजें इसके अंदर बताई गई है, कुछ वर्ड्स है वो चीज देखेंगे। तो सबसे पहले काइंड ऑफ फाइनेंस की मैं बात करूं तो, काइंड ऑफ फाइनेंस में हमारा जो फाइनेंस का मतलब क्या है, पैसा बेसिकली। तो कितने तरीके से आप उधार ले सकते हो, लंबे समय के लिए ले सकते हो। एक तो लंबे समय को बोलते हैं हम लॉन्ग टर्म फाइनेंस। एक आप ले सकते हो ना तो लंबे समय के लिए ना ही कम समय के लिए, जिसे मीडियम नाम दे दिया हमने, तो मीडियम फाइनेंस। एक हो सकता है आपका शॉर्ट टर्म फाइनेंस, जो कि बहुत कम टाइम, जैसे आपने अपने फ्रेंड से बोला यार पाँच सौ रुपए दो कल मैं दे दूंगा, शॉर्ट टर्म है। आपने किसी फ्रेंड से बहुत मजबूरी में मान लो कि आ, कोई बीमार पड़ गया, आपने बोला यार पैसे की जरूरत है चालीस पचास हजार कर, मैं तीन चार साल बाद दे दूंगा, तो ये भी एक टाइम पीरियड है। किसी से आपने बोला मैं आठ दस साल बाद दे दूंगा, तो ये भी टाइम पीरियड है। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म की डेफिनेशन क्या है, अगर आप दस साल या उससे ज्यादा के लिए कर्जा लेते हो, कहां से कर्जा लेना मैं ये नहीं बता रहा, सिर्फ आप कर्जा लेते हो या पैसा लेते हो तो मैं बोलूंगा आपका लॉन्ग टर्म फाइनेंस है, सिंपल वर्ड में। अगर आप एक से दस साल के बीच का, जैसे दो साल का ले लो, तीन साल का ले लो, आठ साल का ले लो, लेकिन दस साल के बीच का होना चाहिए, दस साल तक नहीं होना चाहिए, दस साल से कम, तो माना जाएगा आपने मीडियम टर्म का फाइनेंस लिया है। अगर आप एक साल से कम टाइम के लिए किसी से उधार पैसा लेते हो अपने बिजनेस को चलाने के लिए तो शॉर्ट टर्म फाइनेंस बोला जाएगा। तो मैं काइंड ऑफ फाइनेंस की बात करूं तो बड़ा ही सिंपल है, तीन तरीके के हमारे फाइनेंस हो सकते हैं, long term, short term, medium term. अब किसको कौन सा चाहिए depend on organisation, depend on need. बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है तो लॉन्ग टर्म भी चाहिए होगा, मीडियम ऑर्गेनाइजेशन है तो मीडियम टर्म हो सकता है। शॉर्ट टर्म के लिए हमें शॉर्ट टर्म के लिए फाइनेंस किस लिए चाहिए, एम्प्लॉय को देने के लिए, क्रेडिटर को पेड करने के लिए, या फिर आपका कोई छोटे मोटे अपने बैंक ओवरड्राफ्ट पेड करने के लिए, इसके लिए। लॉन्ग टर्म किस लिए, आपको कोई एसेट्स खरीदना है, और उस एसेट से लंबे समय के लिए अपने बिजनेस में रन करना है तो उसके लिए लॉन्ग टर्म रहेगा। तो काइंड ऑफ फाइनेंस कितने टाइप के हैं? तीन, long term, medium, short term. इसके अंदर टेन्योर आपको याद रखना है। लॉन्ग टर्म के अंदर आपका 10 साल से ऊपर होना चाहिए और या 10 साल होना चाहिए, और मीडियम में 1 से 10 साल के बीच का, और आपका शॉर्ट टर्म में 1 साल से कम कम टाइम का। अब इसमें कौन-कौन सा कर्जा हो सकता है, लॉन्ग टर्म में क्या-क्या आ सकता है? ऑल्दो लॉन्ग टर्म में आपका जो मैंने यहाँ पे लिखा है ये सारा इसी का पार्ट है, ये दोनों मैंने अलग-अलग कर दिया लेकिन है एक ही पार्ट ये, ठीक है। तो सबसे पहले हमने देखा भाई लॉन्ग टर्म, तो लॉन्ग टर्म में क्या-क्या लिया जा सकता है? एनी काइंड ऑफ लोन, जैसे आप, मैं बोल सकता हूं आपको ऑनर फंड, या फिर हो सकता है आपका बोरोड, बोरोड फंड, कोई भी हो सकता है आपका लॉन्ग टर्म में। ऑनर फंड में अब मैं आगे डिस्कशन लेके जाऊंगा, और ये किसके लिए है? ये सिर्फ कंपनी वाले ऐसे काम करते हैं, नॉर्मल व्यापारी जैसे आपकी परचून की दुकान है उन सबों के लिए नहीं है ये कर्जा लेने का तरीका। जो हम कर्जा लेने का तरीका सीख रहे हैं कंपनी के लिए। तो माइंड में क्वेश्चन आता है सर ये कंपनी कौन होता है? जो भी अपने बिजनेस को रजिस्ट्रेशन करवा ले, एक लॉ है उसके अंदर, वो कंपनी कहलाएगा। और वो लॉ कौन सा है? कंपनीज एक्ट। यानी आपका कोई भी बिजनेस है, उस बिजनेस को कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्ट्रेशन करवा लोगे तो आपका नाम रखा जाएगा बिजनेस का कंपनी। तो सिर्फ कंपनी के लिए ये सोर्स ऑफ फाइनेंस का मेनली मैं बात करूंगा, आप छोटे मोटे बिजनेस के लिए ये अवेलेबल नहीं है, ठीक है। अब सबसे पहले बात करते हैं ऑनर फंड। ऑनर फंड में एक हमारा है इक्विटी शेयर, एक प्रेफरेंस शेयर। देखो जैसे कि मैं अगर सिंपल सा एक एग्जांपल लूं, जैसे आपकी कंपनी का नाम है राम, या फिर आपकी कंपनी का नाम है एबीएल। आपने एक एबीएल नाम से अपना बिजनेस स्टार्ट किया है, इसके आगे आपका ना तो लिमिटेड लगा हुआ है ना ही प्राइवेट लिमिटेड लगा हुआ है, इसका मतलब ये कंपनी नहीं है। अगर मैं बोलूं कि ए बी एंड कंपनी, तो बताओ ये रजिस्टर्ड है या नहीं है? कैसे पता चला बताओ? नहीं, कंपनी की डेफिनेशन ठीक से देखोगे तो प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड वर्ड होना चाहिए, किसी को कंपनी कह देने से कंपनी नहीं होगा, ठीक है ना। तो एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, A B and company is a company, correct या इनकरेक्ट, ट्रू फॉल्स भी आता है आपका। तो यहां पे ये कंपनी नहीं है, क्यों नहीं है भाई कंपनी? क्योंकि इसके आगे लिमिटेड, जब तक लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड नहीं लगता तब तक कंपनी नहीं माना जाएगा। अब इस कंपनी को चाहिए, आप चाहते हो कि हम एक प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड कंपनी बना दें, तो बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको अगर आप इसके आगे एलटीडी जिसको हम लिमिटेड बोलते हैं, या पीवीटी एलटीडी प्राइवेट लिमिटेड बोलते हैं। ये दोनों वर्ड लगाने के लिए हमें कुछ गवर्नमेंट के रूल को फॉलो करना पड़ता है, और गवर्नमेंट का रूल लिखा हुआ है कंपनी एक्ट 2013 में। इसमें क्या-क्या रूल है वो तो हम अलग से चैप्टर करेंगे तो डिस्कस करेंगे, एक चैप्टर भी है आपका इसमें। तो इस रूल को फॉलो करो और इस रूल के अकॉर्डिंग सारे आप डॉक्यूमेंट तैयार करो तो आप अपने नाम के आगे लिमिटेड लगा सकते हो। उसमें से बोला गया है कि आपको अपने कंपनी को जब रजिस्ट्रेशन करवाओगे तो आपको कंपनी के लिए कैपिटल होना जरूरी है। अब ये कैपिटल क्या होता है, क्योंकि आप बिजनेस ओपन करना चाहते हो तो कैपिटल तो चाहिए ही चाहिए। कैपिटल आपने डेफिनेशन क्या पढ़ा है कि कोई भी ऑनर बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए जो पैसा लगाता है उसे कैपिटल बोलते हैं। वो सोल प्रोपराइटर के लिए होता है, होता है इंडिविजुअल के लिए। लेकिन कंपनी के लिए क्या होता है कैपिटल? जैसे कंपनी ने बिजनेस स्टार्ट किया तो रूल क्या कहता है, अगर प्राइवेट लिमिटेड है, मैं थोड़ा सा हिंट दे रहा हूं, बाकी आप सबको थोड़ा बहुत तो पता ही होगा, थोड़ा सा हिंट दे रहा हूं, अगर लिमिटेड कंपनी है तो पहले सात परसेंट को इकट्ठा कर लो आप। क्यों भाई सात परसेंट क्यों इकट्ठा करें? रिक्वायरमेंट ही लॉ की कि कम से कम मिनिमम सात परसेंट होना चाहिए। और अगर प्राइवेट लिमिटेड है तो एक भी चलेगा वन पर्सन कंपनी के केस में। और प्राइवेट लिमिटेड अगर आपका नॉर्मल है वन पर्सन को छोड़ के तो दो होना चाहिए कम से कम। और इन सबसे पैसा लो। मान लो मैं सात परसेंट की बात करता हूं, कंपनी बनाने के लिए आपने सात परसेंट को इकट्ठा किया तो सातों मिलके कंपनी में पैसा लगाएंगे। सातों मिलके कंपनी में जो पैसा लगा रहे हैं, मान लो कि दो दो लाख रुपए सातों ने लगा दिया तो कितने लग गए टोटल? चौदह लाख, दो लाख, दो लाख। लेकिन हम इसको दो लाख रुपए को एक टुकड़े में बांट देंगे। हम इसे बोलेंगे भाई आपने दो लाख रुपए लगाया है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये हम आपको ऐसा नहीं बोलेंगे कि आपने दो लाख का कैपिटल लगाया है। हम क्या करते हैं, इसको टुकड़ों में बांट देते हैं दस के डिविजुअल में। मेनली दस के डिविजुअल में अगर हम बांट दे चौदह लाख को तो बनता है हमारा है एक लाख चालीस हजार डिविजुअल में। तो एक यूनिट में डिवाइड कर दिया। यूनिट में डिवाइड करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसमें से जो भी सातों हैं उनके हिस्से में बांट देंगे। कितने कितने? बीस हजार और बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार। तो सर आपने तो बोला दो दो लाख लगाए, लेकिन बीस हजार कैसे हुआ? क्योंकि इनको मैंने बीस हजार रुपए का एक डॉक्यूमेंट दे दिया।
मैं इनको एक पेपर पकड़ाऊंगा और पेपर पे मैं जैसे कि मान लो कि ये पेपर है, सिंपल पेपर होगा, ऐसा कुछ नहीं है, पेपर है क्योंकि ये कंपनी के अंदर सारे एक तरीके से पार्टनर हैं। पार्टनरशिप फर्म में इसलिए इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि इसने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा दिया। कहां रजिस्ट्रेशन करवा दिया इसने? कंपनी एक्ट में। तो ये क्या बन चुका है हमारा कंपनी। इस तरीके का पेपर होगा। इस पेपर पे मैं क्या करूंगा, इसका नाम, जैसे मान लो पहले का नाम ए है, ए और उसका सारा डिटेल, और बोलूंगा इसको बीस हजार शेयर्स दे दिए गए दस रुपए का एक। आप उस बात की टेंशन मत लो कि शेयर्स क्या है, उसका कैपिटल ही है, बस मैंने बोला कि आपको बीस हजार शेयर्स दिए गए। तो अब ए नहीं बोल सकता कि भाई मैंने दो लाख लगाए, बोले मैं दो लाख लगाए तो मैं क्या बोलूंगा, भाई बीस हजार शेयर मिले और एक शेयर का वैल्यू कितने हैं, दस रुपए, एक शेयर का वैल्यू। टोटल आपको बीस हजार शेयर मिल रहे हैं, तो बीस हजार शेयर्स क्या होता है हमारा, इस पेपर पे कंपनी का नाम लिखा होगा, कंपनी का आपका कॉमन सील लगा होगा, सबने सिग्नेचर किए होंगे, ए का नाम लिखा होगा और इसके पे लिखा होगा ट्वेंटी थाउजेंड शेयर और at face value ten rupees each, एक शेयर दस रुपए का। और ये हम किसको दे देंगे, ए, ये रखो। अब ए क्यों रखेगा, प्रूफ है कि उसने इस कंपनी में पैसा लगाया है। कितने रुपए लगाए हैं, तो जी दो लाख लगाए हैं। तो और कितने शेयर में पैसे लगाए हैं, तो बीस हजार शेयर में लगाए हैं। तो बेसिकली इस इस तरीके के शेयर को हम बोलते हैं इक्विटी शेयर कैपिटल। तो जब कभी भी कंपनी ऑर्गेनाइज होगा तो कंपनी अपने पास, और कंपनी देखो, कंपनी और बिजनेस अलग-अलग होता है, कंपनी और ऑनर अलग-अलग होता है, आपने स्टार्टिंग में देखा है सेपरेट एंटिटी के नाम से, तो ये अलग है, ये अलग है। इसने पैसा इकट्ठा किया, शेयर्स को हर किसी को दे दे के इकट्ठा कर लिया या नहीं करा, कर लिया। तो हम चैप्टर में यही तो सीख रहे हैं कि पैसा इकट्ठा कहां से किया जाए। तो पहला पैसा इकट्ठा करने का सोर्स क्या है हमारा, इक्विटी शेयर। इक्विटी शेयर को क्या होता है, इसमें क्या डिफरेंस है, मैं एक एग्जांपल लेके करवाऊंगा। पहले तो देखते हैं कि शेयर्स क्या है, इसके बाद प्रेफरेंस शेयर, उसके बाद रिटेन अर्निंग। एक एग्जांपल लेंगे, उससे हमें इन तीनों के बीच का डिफरेंस समझ में आ जाएगा। प्रैक्टिकल एग्जांपल लेंगे हम, जिससे कि हमें इजीली डिफरेंस क्या हो इसका पता चल जाए। तो सबसे पहले शेयर्स, हर किसी कंपनी को क्या शेयर्स इशू करना जरूरी है? बिल्कुल। विदाउट शेयर के इशू करे हुए कंपनी नहीं चल सकता, कंपनी को शेयर इशू करना जरूरी है बिल्कुल। अब एक एग्जांपल देखते हैं, ध्यान से देखना, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट कवर होंगे और मे भी हो सकता है एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ जाए, ट्वेल्थ में तो आता है। खैर, मान लो कंपनी का सेल है, सेल मान लेते हैं हम एक लाख रुपए का। और कंपनी के खर्चे दो हो सकते हैं, एक होता है वेरिएबल कॉस्ट, एक होता है फिक्स कॉस्ट। वेरिएबल और फिक्स क्या है? वेरिएबल कॉस्ट वो कॉस्ट होता है जो कि जितना खर्चा करोगे उतना होगा, फिक्स कॉस्ट वो कॉस्ट होता है जो कि हमारा फिक्स ही रहता है। मैं यहाँ पे मान लेता हूं कंपनी का एक्सपेंस नाम दे देता हूं। एक्सपेंस कंपनी का था चालीस हजार। अब बताना कंपनी ने कितना कमाया? साठ हजार। लेकिन इस साठ हजार में से मैंने नहीं माइनस किया हुआ, अभी अभी इस खर्चे में नहीं जोड़ा हुआ क्या क्या? इंटरेस्ट, इंटरेस्ट और टैक्स, ठीक है, इसमें से मैंने अभी माइनस नहीं किया है। तो इस वाले साठ हजार को ना मैं एक सिंपल सा नाम दूंगा, अर्निंग बिफोर, यहां से लिख देते हैं earning before interest and tax, and tax. देखो अर्निंग मतलब मैंने कमाया है, अर्निंग का मतलब कमाया है, लेकिन इसमें से इंटरेस्ट और टैक्स अभी माइनस नहीं है। और इसको शॉर्ट फॉर्म में हम पता है क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम शॉर्ट फॉर्म में ई और इसके बाद बी और आई और टी, EBIT। इसको क्या बोलेंगे हम? EBIT, EBIT। और इसको हम profit before interest and tax भी बोलते हैं, जिसका मतलब क्या होगा? PBIT। तो कंपनी का मैंने यहां पे एग्जांपल लिया कि EBIT कितना है हमारा? साठ हजार। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें से इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा। इंटरेस्ट, इंटरेस्ट पता है किस पे होता है? लोन पे होता है और डिबेंचर पे होता है। अगर मैं आपसे बोलूं कि मैंने टेन परसेंट रुपीस एक लाख रुपए का लोन लिया हुआ है, तो इसका ब्याज बता सकते हो क्या? एक लाख रुपए का मैंने क्या लिया हुआ है? कर्जा लिया हुआ है। कितने परसेंट वाला? दस परसेंट वाला। तो कितना ब्याज बन रहा है हमारा? दस हजार। सिंपल निकाल सकते हो। अब मैं इसको नॉर्मल बोल सकता हूं, एक लाख रुपए का टेन परसेंट वाला मैंने डिबेंचर, वहां पे लोन था, अब डिबेंचर कर रखा है मैंने रुपीज वन लाख, तो इसका भी इंटरेस्ट क्या बनेगा? सिंपल दस हजार रुपए का बनेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मान लो इंटरेस्ट मेरा दस हजार है, इसी एग्जाम्पल को लेते हैं, और इंटरेस्ट डिबेंचर पे बचे कितने? पचास। अब देखो EBIT था, इसमें से मैंने क्या घटा दिया है? आई, आई तो माइनस हो गया, अब क्या बचेगा? EBT बचेगा हमारा, EBT, earning before interest, earning before tax, interest तो माइनस हो गया। मान लो सरकार को पचास परसेंट टैक्स देना है, तो माइनस कर देते हैं यहां से पचास परसेंट, पचास परसेंट टैक्स दे दो, कितने होंगे आपके बचे कितने? अब इसमें से क्या हट गया? और टी। लेकिन हम इसको एक नाम दे देते हैं अर्निंग आफ्टर टैक्स, बोल सकते हैं क्या? इसमें से टैक्स माइनस हो गया। तो मैंने अभी यहाँ पे आपको बताया अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना हो गया हमारा, पच्चीस हजार रुपए। यहाँ तक समझ में आया? सबसे पहले मैंने आपको सेल्स दिया, उसमें से खर्चा माइनस किया, खर्चा माइनस करने के बाद जो आया उसे बोला मैंने ईबीआईटी, उसके बाद इंटरेस्ट माइनस किया तो ईबीटी, टैक्स माइनस कर दिया तो ईएटी, अर्निंग आफ्टर टैक्स। अब इस पैसे पे हकदार किसका है, कौन लेगा? सबसे पहले इसमें से हम माइनस करेंगे। हमारे शेयर्स दो तरीके के हैं, मैं शेयर्स की बात करूँ, शेयर दो तरीके के हैं, ठीक है। एक है इक्विटी शेयर कैपिटल और एक है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूँ, इक्विटी शेयर कैपिटल और preference share capital. Preference share capital जो है वो ऐसे दर्शाया जाता है, जैसे मान लो ten percent preference share capital rupees मान लेते हैं टेन थाउजेंड, या ten percent preference share capital, मैं रुपीस का सिंबल नहीं लगा रहा, दस हजार एट हजार लिखते हैं, ठीक है, एट हंड्रेड ईच। इसका मतलब पता है क्या है कि हमने, मैंने शेयर को नंबर में बदला जा सकता है। कितने नंबर ऑफ शेयर हैं? हजार, और एक शेयर पता है सौ रुपए का है। तो मैं यहाँ पे अगर इसका जो परसेंटेज निकालूं, प्रेफरेंस शेयर का जो परसेंटेज अगर मैं निकालता हूँ, तो परसेंटेज के लिए मुझे वैल्यू चाहिए। वैल्यू कितना बनेगा यहाँ पे? एक लाख। एक लाख पे कितने परसेंट हमारा? टेन परसेंट, यानी क्या आया हमारा? दस हजार। इक्विटी शेयर भी मैं बता रहा हूँ कि इक्विटी शेयर हमारा कितना है, नंबर ऑफ शेयर मान लेते हैं दस हजार, सिंपल एग्जांपल के लिए, ठीक है, एट टेन ईच, एक कितने का है? दस का। ध्यान से समझना, ये पॉइंट समझोगे ना तो आपका पूरा चैप्टर आराम से कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा, जो टाइम लगना यही। तो अब क्या करेंगे, इस ईएटी में से सबसे पहले अधिकार ना इसको मिलेगा, किसको मिलेगा? प्रेफरेंस शेयर वाले को। प्रेफरेंस शेयर वाले को क्या देना होता है? उसको प्रॉफिट में से हिस्सा दे दो। लेकिन प्रेफरेंस शेयर वाले को प्रॉफिट में से हिस्सा एक फिक्स परसेंटेज के रूप में दिया जाता है, सारा नहीं दिया जाता, एक फिक्स परसेंटेज, जो कि कितना रखा हुआ है मैंने दस परसेंट, और जो वो परसेंटेज बन रहा है दस हजार। तो सबसे पहले मैं माइनस कर देता हूँ प्रेफरेंस शेयर का प्रॉफिट। मैं भी इसको बस डॉट लगा रहा हूँ, जो कि क्या आया दस हजार। अब बचे कितने? पंद्रह हजार रुपए, ठीक है। अब हम आएँगे लास्ट में किसके पास? इक्विटी शेयर। मैंने बोला भाई आपको पैसे देने हैं, इक्विटी शेयर वालों ने बोला ठीक है मुझे पैसे दे दो। तो क्या इसका कोई फिक्स परसेंटेज है? नहीं है। अब कंपनी चाहे तो पंद्रह का पंद्रह हजार इसे दे दे, और चाहे तो कंपनी कुछ बचा ले और फिर बाकी उसे दे दे। कंपनी बचाएगी क्यों, ऐसा क्यों करेगी? अगर कंपनी को फ्यूचर में पैसे की जरूरत है तो कंपनी बोलेगी कि मैं अभी कुछ पैसे बचा के बाकी आपको दे देता हूं। तो कंपनी ने कुछ पैसे बचा लिए, इसमें से कुछ पैसे यहां से बचा लिए। कितने बचा लिए? सपोज पांच हजार, बचे कितने? दस हजार। दस हजार इसको दे दिए। सर दस हजार इसको मिलेगा तो एक व्यक्ति को कितना मिलेगा? सिंपल दस हजार था रुपए, और कितने लोग लेने वाले थे, शेयर कितने हैं? दस हजार शेयर है। मैं इसको दोबारा रिपीट करूंगा, दस हजार, तो एक पर्सन को कितना मिलेगा? एक रुपए। अगर मान लो आपने तीन हजार शेयर कंपनी के खरीदे हैं तो आपको कितने रुपए मिल जाएंगे? एक रुपए के हिसाब से हर एक शेयर पे एक, एक रुपए। आपने कितने शेयर खरीदे हैं? एक शेयर पे एक, तो टोटल पैसे कितने मिलेंगे आपको? तीन हजार मिलेगा। तो मैं दोबारा एक बार रिपीट करता हूं। सबसे पहले सेल होता है, सेल में से एक्सपेंस माइनस करते हैं तो जो वो हमारे पास रिजल्ट आता है वो होता है ई बी I T. उसमें से इंटरेस्ट माइनस करते हैं। इंटरेस्ट पता है किस पे होता है? डिबेंचर पे या लोन पे? मैं डिबेंचर पे मान रहा हूं। अब ये डिबेंचर क्या है हम वो भी समझेंगे। तो उस पे इंटरेस्ट माइनस करने के बाद आ गया हमारा ईबीटी, फिर हमने माइनस करा टैक्स, टैक्स के बाद क्या आ गया हमारा ईएटी। अब उसके अंदर दो लोगों का हिस्सा बचा सिर्फ, एक प्रेफरेंस शेयर वालों का और एक इक्विटी वालों का। प्रेफरेंस शेयर वालों को तो जितना परसेंटेज है देना ही देना है, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन इक्विटी वाले को हम बचा भी सकते हैं उसमें से और दे भी सकते हैं। ठीक है, अब मैं हर किसी का थोड़ा थोड़ा नाम आपको एक्सप्लेन करूं किसको क्या बोलते हैं। जो प्रेफरेंस शेयर को ये एक रुपए मिल रहा है ना, इसको बोलते हैं डिविडेंड, इसको बोला जाता है डिविडेंड। और जो इसको दिया गया ना एक फिक्स परसेंटेज के तरीके से, इसको बोलते हैं प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड। दोनों डिविडेंड है, एक इसको भी डिविडेंड मिला, इसको भी डिविडेंड मिला, लेकिन दोनों के डिविडेंड में कुछ ना कुछ तो फर्क है भाई। इसको एक फिक्स परसेंटेज से मिला और इसको जितना बचा था सारा मिल जाएगा। क्या ऐसा पॉसिबल है इसको कुछ नहीं मिले? अभी एग्जांपल लेंगे, ऐसा भी पॉसिबल है कि इसको कुछ नहीं मिल पाए। और जो पैसे हमने बचा लिए ना, इसको बोलते हैं हम रिटेन अर्निंग। रिटेन का मतलब क्या होता है हमारा? बचाना, तो इसको क्या बोला जाएगा? रिटेन अर्निंग। तो अब देखो हमारा, मैं बात करता हूं अब फिर से पॉइंट पे, इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर। इक्विटी शेयर वाले को भी डिविडेंड मिलता है, प्रेफरेंस शेयर वाले को भी डिविडेंड मिलता है, लेकिन लास्ट में हिस्सेदार कौन होता है?
इक्विटी शेयर होल्डर। अब आप मुझे बताना, अगर आपके पेरेंट्स की मैं बात करूं या आपके घर में कोई भी मेन सदस्य जो होगा वो सबसे पहले अपना जो, जैसे मान लो घर पे खाना ही बनता है तो सबसे पहले खाना खा के निकलेगा या सबको खिलाने के बाद निकलेगा? लास्ट में, क्योंकि उसकी ज़िम्मेदारी है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो पूरा काम करे। तो अगर मेरे से बोलो कि कंपनी का मालिक कौन होगा, तो जिसकी सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी बनती है वही मालिक है। और यहाँ सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी किसकी लग रही है? तो ये कंपनी का ऑनर होता है। ये ऑनर होता है, ये भी ऑनर होता है, लेकिन इसके पास इससे कम पावर होता है। पावर की बात करें तो कौन से पावर? ये कोई भी कंपनी के अंदर बदलाव कर सकता है कि कंपनी के अंदर ये नाम होना चाहिए, कंपनी के अंदर हमारे थोड़े से और पैसा कर्जा लिया जाना चाहिए, कंपनी के अंदर हमारा एड्रेस यहाँ होना चाहिए, ये डिसीजन ले सकता है। लेकिन क्या ये ले सकता है? नहीं ले सकता, इसके पास पावर नहीं है। ऐसे पावर को बोलते हैं वोटिंग पावर, इसको हम बोलते हैं वोटिंग पावर। तो इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर और रिटेन अर्निंग, सबसे पहले देखो रिटेन अर्निंग क्या होता है, समझ में आया? इक्विटी शेयर होल्डर को जो पैसा देने वाले होते हैं लास्ट में, उसमें से कुछ पैसे जो बचा लेते हैं उसको क्या बोला जाता है? क्यों बचाया जाता है भाई रिटेन अर्निंग? ताकि फ्यूचर में हमें कर्जे की ज़रूरत ना पड़े। इसके बीच का डिफरेंस एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, आता ही आता है लगभग कि डिफरेंस क्या है, what is the difference between the equity share preference share, तो समझ, समझते हैं हम। इक्विटी शेयर कंपनी का ऑनर होता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर ऑनर नहीं होता। इक्विटी शेयर होल्डर के पास वोटिंग राइट होता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर के पास वोटिंग राइट नहीं होता। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को एक फिक्स डिविडेंड मिलता है, इक्विटी शेयर होल्डर को कोई फिक्स डिविडेंड नहीं मिलता। इक्विटी शेयर हमारा क्या होता है, आईडीआर, जीडीआर इसके अंदर भी आ सकता है, लेकिन प्रेफरेंस शेयर हमारा नहीं आता। अब आईडीआर, जीडीआर और आपका आगे हमारा गिवन है एडीआर, ये क्या है मैं अलग से इस कॉन्सेप्ट पे बात करूँगा। तो इनके बीच में डिफरेंस मैं सिर्फ समझा रहा हूँ, बाकी एक बार पढ़ोगे तो क्लियरिटी आएगा। तो कंपनी में हम क्या पढ़ रहे हैं, source of business finance. Source of business finance में कंपनी को कर्जा चाहिए तो इक्विटी इशू करके भी ले सकता है पैसा। अगर इक्विटी इशू करके ले गया तो बदले में उनको मिलने वाला क्या है, डिविडेंड। सबसे पहले या सबसे लास्ट में? सबसे लास्ट में। अगर कंपनी को लॉस होता है तो क्या उसको डिविडेंड मिलेगा? नहीं मिलेगा जी, जब प्रॉफिट होगा तभी मिलेगा। लेकिन प्रेफरेंस शेयर के केस में अगर कंपनी को लॉस होता है तब भी उसको डिविडेंड मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। अब ये सिचुएशन आ गया सर, मिल भी सकता है और नहीं मिल सकता, ये कौन सी बात हुई? देखो प्रेफरेंस शेयर के भी दो टाइप होते हैं। कौन कौन से टाइप होंगे? एक होगा क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर, एक होगा नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। अब इन दोनों में डिफरेंस देखते हैं। सर ये इक्विटी में तो ऐसा कुछ नहीं था, इक्विटी में तो सिंपल है, प्रेफरेंस शेयर में दो टाइप मैंने बताए। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के दो टाइप हैं, एक है हमारा क्यूमुलेटिव, एक है नॉन क्यूमुलेटिव।
अब बड़ा ही सिंपल है, आराम से समझोगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखो मान लो पहले साल कंपनी को लॉस हुआ, ठीक है, <laughs> दस हजार इसको मिलना चाहिए हर साल। पहले साल कंपनी को लॉस हुआ, लॉस के केस में इसको भी पैसे दे नहीं पाने, देने हैं दस हजार लेकिन दे इसको तो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि इसको जब प्रॉफिट होगा तभी मिलेगा। दूसरे साल भी कंपनी को लॉस हुआ तो इसको दस हजार देने हैं लेकिन दे नहीं पाए, तो पिछले साल के भी दस हजार बाकी है, इस बार के भी नहीं दे पाए, तो टोटल इसको कितने देने रह गए, बीस हजार। इससे तो कोई मतलब नहीं है, तो ऑनर ये बोलेगा चल कोई बात नहीं, जब होगा तो हम ले लेंगे। तीसरे साल भी मान लो लॉस हुआ, फिर ये तो बोलेगा भाई मेरे तो कितने साल के बाकी हो गए, एक तो पहले साल का, दूसरे साल का और एक तीसरे साल का भी रह गया हमारा बाकी, तो मुझे देने हैं, तो इसको भी आ, बाद में देने हैं। अब मान लो चौथे साल कंपनी को एक लाख रुपए का प्रॉफिट बचा है, तो इसको कितने देने हैं, तीस हजार, तीस इसको दे देंगे, और चौथे साल का दस, टोटल कितने हो गए चालीस, बचे कितने साठ, ये बांट लेगा। तो इसको पिछला जो भी बकाया था वो जोड़ के मिला या नहीं मिला? तो अगर ऐसा कोई शेयर है तो उसको बोलते हैं क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर, यानी उसका डिविडेंड जो पीछे रह गया देना वो कंपनी को देना है बाद में, तो ऐसे प्रेफरेंस शेयर को क्या बोलेंगे, क्यूमुलेटिव। अगर सेम ऐसे मान लो एक लाख का कमाया था, एक लाख में बोलते भाई पिछले तीस हजार क्या भूल जाओ उसे, प्रॉफिट नहीं था, नहीं मिलेगा जाओ। अब कितने बनते इस साल के दस, दस हजार पकड़ा दिए और नब्बे इसने बांट लिए, तो पिछले जो भी थे इसके वो खत्म हो गए। तो इस तरीके के प्रेफरेंस शेयर को बोलते हैं नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। देखो क्यूमुलेटिव का मतलब होता है इकट्ठा, तो जिस प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड अगर जिस साल नहीं मिल पाता, आने वाले फ्यूचर में उसका पिछला डिविडेंड जोड़ करके दिया जाता है, उस प्रेफरेंस शेयर को बोलते हैं भाई ये तो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर है। लेकिन जिस प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अगर पिछला डिविडेंड है कोई बाकी और जिस साल प्रॉफिट होता है और पिछले डिविडेंड को बोलते हैं भाई नहीं मिलेगा, उसे बोलेंगे नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। तो मैं डिफरेंस बताऊं तो इक्विटी शेयर एक ही होता है हमारा इक्विटी शेयर, लेकिन प्रेफरेंस शेयर में दो टाइप हो सकता है, cumulative preference share, non cumulative. अब देखो इक्विटी शेयर को भी वापस खरीद सकते हैं और प्रेफरेंस शेयर को भी वापस खरीद सकते हैं। कौन खरीदेगा वापस? कंपनी ने जब दिए हैं तो कंपनी लेगा। कंपनी बोल सकता है भाई मैंने शेयर आपको दिए थे, वापस दे दो मुझे शेयर, मुझे पैसे की अब जरूरत नहीं है इतना, कंपनी ले सकता है वापस। प्रेफरेंस शेयर से ही बोल सकता है भाई आपको प्रेफरेंस शेयर दिए थे, अब पैसे की जरूरत नहीं है, आप देना चाहते हो तो दे दो। तो जब प्रेफरेंस शेयर को हम वापस लेते हैं तो बोलते हैं हम रिडम्पशन, ठीक है। लेकिन जब इक्विटी शेयर को वापस लेते हैं तो उसको बोलते हैं बाय बैक। दोनों में डिफरेंस है वर्ड में, हमें डिफरेंस ही तो बताना है। जब इस वाले शेयर को वापस खरीदा जाएगा तो बाय बैक वर्ड यूज होगा, और इसको क्या करा जाता है, इक्विटी शेयर को आप वापस लो या ना लो आपकी इच्छा है, लेकिन प्रेफरेंस शेयर को वापस लेना अब कंपलसरी अनिवार्य कर दिया गया है। अब डिपेंड करता है कि कौन सा प्रेफरेंस शेयर कौन सा इक्विटी शेयर। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, सॉरी कौन सा प्रेफरेंस शेयर को, अब देखो दो तरीके की कंपनी है, एक कंपनी बैंकिंग कंपनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी, एक नो, वैसे नॉर्मल, तो नॉर्मल कंपनी अगर प्रेफरेंस शेयर इशू करेगी तो 20 साल में वापस देना ही देना है पैसे, और अदर कंपनी के लिए 30 ईयर है। तो ये सारे वर्ड्स आपको मिलेंगे और मैं इसको लिखवाऊँगा भी, हाईलाइट भी करवाऊँगा। सबसे पहले फिर से देखते हैं, रिटेन अर्निंग तो समझाने की जरूरत नहीं है। देखो रिटेन अर्निंग क्या होता है, जब भी पैसा प्रेफरेंस इक्विटी शेयर होल्डर को देना होता है उसमें से जो पैसा बचा लेते हैं और बाकी हम दे देते हैं। जो पैसा बचा लिया रिटेन अर्निंग, और जो दे दिया उसको क्या नाम बोला था, डिविडेंड। उसको क्या बोला था, डिविडेंड। फिर इक्विटी समझ में आया, प्रेफरेंस शेयर समझ में आया, ये क्या है, हमारे पैसे यहाँ से लिए जाते हैं, यहाँ से पैसे लेके अपना काम चला सकते हैं। इक्विटी शेयर सबसे सेफ माना जाता है, कंपनी को फायदा हो या ना हो हमें किसी को तो देना ही नहीं है। लेकिन प्रेफरेंस शेयर थोड़ा सा रिस्की है, क्योंकि अगर कंपनी को मुनाफा नहीं हुआ तो पिछला जोड़ के भी देना पड़ सकता है, तो कंपनी का बर्डन क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। रिटेन अर्निंग तो हम बचा के रखते हैं कि फ्यूचर में कोई न्यू ब्रांच ओपन करना है, यानी अपने फ्यूचर को स्ट्रांग बनाने के लिए उसे क्या करते हैं, रिटेन अर्निंग। जैसे कि आपके घर में भी रहता है, आपके पेरेंट्स मान लो आपके फ्यूचर के स्टडी के लिए पैसे जोड़ जोड़ के रखते हैं, तो वो क्या है, रिटेन अर्निंग है, अर्निंग को बचा लेना। तो ये जो तीनों एग्जाम्पल है ये लॉन्ग टर्म के एग्जाम्पल है। मैंने बोला लॉन्ग टर्म कौन सा होगा, ए 10 साल से ऊपर का, ठीक है। इक्विटी शेयर पता है कितने टाइम के लिए इशू किया जाता है, लाइफ टाइम के लिए। और जरूरत अगर लगता है कि भाई हमारे ज्यादा, क्योंकि अगर ज्यादा इक्विटी शेयर होगा तो पता है क्या नुकसान होगा। मान लो मैं इक्विटी शेयर कर दूँ 20,000, तो आप सबके हिस्से में कितना आएगा, पहले 10,000 था, 10,000 कमा रहा था तो आपके हिस्से में कितना आ रहा था, एक एक रुपए। लेकिन 10,000 कमाऊं और 20,000 लोगों में बांटना पड़ जाए तो 50-50 पैसे जाएगा सबके हिस्से में। जब 50-50 पैसे हिस्से में जाएगा तो कंपनी का डिविडेंड कम है या ज्यादा है, कम है। तो ऐसे कंपनी का ना रेपुटेशन खराब होता है। तो कंपनी क्या करती है, ज्यादा शेयर नहीं रखती, वो क्या करती है, खरीद लेती है अपने शेयर वापस। उस वापस खरीदने को क्या बताया था मैंने वर्ड, शेयर्स को खरीदने के लिए बाय बैक, और प्रेफरेंस शेयर को खरीदने के लिए रिडम्पशन, ठीक है। लॉन्ग टर्म में आपका सबसे पहले ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ, ऑनर फंड, ठीक है। ऑनर फंड का मैं थोड़े से पॉइंट आपसे डिस्कस करूँगा, फिर मैं भी आऊँगा इसमें कुछ लिखवाऊँगा थोड़ा सा, फिर लॉन्ग टर्म पे, फिर शॉर्ट टर्म पे, लास्ट हमारा एडीआर जीडीआर, और इससे ऊपर कुछ भी नहीं है इस पूरे चैप्टर में। 8 से 10 नंबर का चैप्टर आएगा आपका ये, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसके अंदर चलिए <coughs> अभी हमने क्या क्या कवर किया? Kind of finance, long term, short term, medium. Long term 10 साल से ऊपर, मीडियम 1 से 10 साल, शॉर्ट टर्म 10 साल से कम, सॉरी 1 साल से कम। ऑनर फंड में तीन चीजें हैं, इक्विटी, प्रेफरेंस और रिटेन अर्निंग, ठीक है। इक्विटी क्या होता है? ये शेयर्स होता है जिसके ऊपर डिविडेंड दिया जाता है सबसे लास्ट में, और ये कंपनी रजिस्टर्ड करते टाइम पे जरूरी चाहिए ही चाहिए। प्रेफरेंस शेयर का होना जरूरी नहीं है, लेकिन इक्विटी शेयर का होना जरूरी है। प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर में डिफरेंस क्या क्या है? पहला फिक्स परसेंटेज है, फिक्स परसेंटेज नहीं है, इस पे आ, आपको बायबैक होता है, इसका रिडम्पशन होता है। ये ऑनर है, ये ऑनर नहीं है, इसके पास वोटिंग राइट है इक्विटी वालों के पास, प्रेफरेंस वालों के पास नहीं है। हम डिफरेंस देखेंगे और समझ में आ जाएगा। अब मैं डिबेंचर की बात करता हूं। कंपनी ना जब हर कहीं से पैसे लेके थक जाता है तो हर जगह से चाहता है कि हम पैसे को इकट्ठा करें, जहां से ज्यादा से ज्यादा हो बिजनेस को एक्सपेंशन करने के लिए। तो अब डिबेंचर की बात करते हैं। <coughs> डिबेंचर और बैंक लोन, <coughs> जिस दोनों का मैंने नाम दिया लॉन्ग टर्म डेप्ट, ये जितने भी है सारे लॉन्ग टर्म डेप्ट हैं। मैं डेप्ट की बात करता हूं, कर्जा। जो डेप्ट है आपका, कर्जा जो लोगे, हो सकता है आप बैंक से ले लो, और हो सकता है आप डिबेंचर से ले लो, और हो सकता है आप कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या पब्लिक डिपॉजिट, पब्लिक डिपॉजिट की बात करते हैं, ठीक है। बैंक से आप लोन लेने जाओगे तो बैंक का मेन काम ही क्या होता है हमारा, बैंक का बिजनेस कैसे चलता है, आप सभी के पैसे को वो अपने पास जमा करता है, और अगर आपने एफडी कराया तो आपको 6 या 7% देगा, लेकिन आप लोन लेने जाओ तो आपसे बैंक वाला 13-14% लेगा लोन। यानी कम रेट से कस्टमर से पैसे जमा करके कम ब्याज दर कस्टमर को दे देता है, जिससे लोन देता है उसको क्या देता है, हायर रेट पे। तो दो, दोनों का बीच का इंटरेस्ट है वही उसकी इनकम मानी जाएगी। तो बैंक से आप जब लेने जाओगे तो बड़े सारे डॉक्यूमेंटेशन तो करने ही है, साथ के साथ बैंक वालों ने बोला, मान लेते हैं कि आपको 100 करोड़ रुपए लोन चाहिए, तो बैंक वालों ने बोला जी आपसे 18% के हिसाब से ब्याज लिया जाएगा, 18% से, तो 100 करोड़ पे 18% 18 करोड़ रुपए का ब्याज होगा। आप अपना दिमाग लगाओगे आपको तो 100 करोड़ रुपए चाहिए, चाहे बैंक से मिले चाहे कहीं और से मिल जाए, लेकिन कम से कम ब्याज पे मिले वही मेरे लिए बेस्ट है। आपने क्या करा, <laughs> डिबेंचर पब्लिक को बोला कि पब्लिक, जितने भी पब्लिक है आप बैंक में एफडी कराते हो। पब्लिक ने बोला हाँ हम एफडी कराते हैं। आपको कितने इंटरेस्ट मिलता है? पब्लिक ने बोला हमें 10% मिलता है इंटरेस्ट। तो, तो कंपनी ने बोला पब्लिक को कि एक काम करो, मैं आपको देता हूं 15%।
आप मेरे पास पैसे दो, मैं आपको कितने परसेंटेज दूँगा? पंद्रह परसेंट। तो एक टाइम के लिए पब्लिक बोलेगा ये तो बड़ा बढ़िया है, बैंक में तो दस परसेंट मिल रहा है, मैंने एक लाख रखे हैं तो दस हजार ब्याज मिलता है और यहाँ पे कितना मिलेगा? पंद्रह हजार। तो पब्लिक यहाँ पे शिफ्ट हो सकता है। लेकिन जैसे ही इसके पास जाएगा डिबेंचर के पास, पब्लिक के माइंड में एक क्वेश्चन रेज होगा, अगर पैसे डूब गए तो बैंक के अंदर तो पैसे हमारे कम से कम सेफ है, कम मिल रहा है कोई बात नहीं, यहाँ दूँगा तो मेरे पैसे क्या हो सकते हैं, डूब सकते हैं। ये क्वेश्चन रेज हुआ किसके माइंड में? पब्लिक के माइंड में। पब्लिक ने बोला जी हम तो आपको पैसे नहीं देंगे, आपके पैसे डूब सकते हैं, क्या गारंटी है कि आप मेरे पैसे डूबने नहीं दोगे? कंपनी ने बोला कि आपको गारंटी चाहिए, गारंटी के रूप में आपको क्या चाहिए? उसने बोला कि आप कुछ ऐसा काम बताओ, ऐसा कुछ मुझे प्लान बताओ जिससे कि हमें विश्वास हो जाए मेरे पैसे नहीं डूबेंगे। तो कंपनी पता ही क्या करता है, कंपनी अपने सारे एसेट एक जगह पे रख देता है। एसेट्स रखने का मतलब उसके सारे डॉक्यूमेंट, जैसे बिल्डिंग है तो बिल्डिंग के पेपर, अगर उसके पास कोई इन्वेस्टमेंट है इन्वेस्टमेंट का पेपर, किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास रख देगा जाके वो। और उस ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या है, वो जो होगा उसमें इन सभी में से एक पर्सन मेंबर होगा, कंपनी का एक मेंबर होगा, एक उसने एक तरीके से कमेटी या एक तरीके से बोर्ड बना दिया। अब इस बोर्ड के अंदर एक इसका मुखिया होगा, एक कंपनी का मुखिया होगा, एक गवर्नमेंट का अधिकारी होगा, तो सब मिला के एक तरीके से ग्रुप बन गया। और ये सारे जो यहाँ पे बिठाया जाएगा वो सिर्फ पेपर की निगरानी करेंगे। पेपर की क्यों निगरानी करेंगे? अगर कंपनी इस सब पब्लिक को बोले भाई जा तेरे पैसे नहीं देता जो मर्जी कर ले, तो ये सारे पब्लिक भागे भागे जाएँगे इनके पास, और ये क्या करेगा, इसके सारे एसेट्स एक एक करके बेच के इस सबके पैसे दे देगा। तो जो ये हमने एक गठन बनाया, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, एक बोर्ड बनाया, इसको बोलते हैं ट्रस्टी। इसे क्या बोलेंगे हम? ट्रस्टी। अब बताओ मैं ऐसा प्लान लेके आया हूँ, क्या इसको विश्वास हो गया मेरे पैसे नहीं डूबेंगे? लग रहा है कहीं ना कहीं आपके पैसे नहीं डूब सकते। अगर कंपनी मना कर दे तो आपके पास कोई ऑप्शन है दोबारा रिकवर करने का? बिल्कुल, आप कहाँ चले जाओगे? अब यहाँ पे आपको डाउट भी नहीं है कि क्योंकि इसमें से आप में से भी तो एक बंदा है जो वहाँ पे रखवाली कर रहा है। तो डिबेंचर जो इशू किया जाता है वो सिक्योर्ड होता है। सिक्योर्ड का मतलब क्या है यहाँ पे? सिक्योर्ड का मतलब है कि जब हमने पैसे लिए कर्जे के रूप में तो वहाँ पे अपने सामान को गिरवी रख दिया, तो इसको क्या बोलते हैं हम? सिक्योर्ड डिबेंचर। और गिरवी रखने को अकाउंटिंग वर्ड में बोलते हैं मोर्टगेज, लेकिन लॉ के लैंग्वेज में बोलते हैं चार्ज करना। लॉ के लैंग्वेज में क्या वर्ड होगा हमारा? चार्ज। ठीक है, तो डिबेंचर क्या होता है? बेसिकली कंपनी पैसे इकट्ठा करेगा, बैंक से क्यों नहीं ले रहा, डिबेंचर से क्यों ले रहा है?
तीन परसेंट का फ़ायदा है कंपनी का। बैंक से लेने गया जी पैसा की ज़रूरत है, आप गए बैंक में पैसे, बैंक ने बोला अठारह परसेंट लूँगा। पब्लिक को मैंने कुछ ऐसा स्कीम बताया, बैंक वाला भी तो ये सारा डॉक्यूमेंट रखेगा ही रखेगा। पब्लिक के पास गए, पब्लिक कितने में देने को तैयार हो गया? पंद्रह परसेंट में। तो मैं कहाँ से पैसा ले लूँ? पब्लिक से ले लूँगा, ठीक है, कितने परसेंट में? पंद्रह। एक होता है पब्लिक डिपॉजिट। पब्लिक डिपॉजिट में बोलूँगा आप मेरे पास पैसे जमा कर दो, मैं कोई सामान गिरवी नहीं रखूँगा भाई, लेकिन आपको मान लो मैं देता हूँ पंद्रह, पंद्रह की जगह मैं सोलह दे रहा हूँ, तो अब जिसको लगता है भाई कंपनी में पैसे डूबने वाले नहीं है, वो क्या कर देगा? पब्लिक डिपॉजिट कर देगा। सोलह परसेंट मिल रहा है, ज्यादा परसेंटेज है, लेकिन उसके पास सिक्योरिटी नहीं होगी। तो डिबेंचर क्या होता है बेसिकली? ऐसा कोई भी इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट का मतलब कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जो लोगों को देखे और पैसे ले लिए जाए, उसको जो डॉक्यूमेंट आपके पास है उसको क्या बोलेंगे? डिबेंचर। और वो डॉक्यूमेंट हो सकता है कि मैंने गिरवी रख करके आपसे पैसे लिए हो, और ऐसा भी पॉसिबल है कि बिना गिरवी रख के लिया हो, तो उसे क्या बोलेंगे हम? डिबेंचर बोलेंगे। तो डिबेंचर की डेफिनेशन में भी यही गिवन है, एनी काइंड ऑफ स्टॉक और एनी काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट जिसको मैं लिख के आपको दे दूँ, वो सारा का सारा क्या माना जाएगा? डिबेंचर। मान लो मैंने बोला भाई मुझे दस हजार रुपए दे दो, जरूरत है, आपको मैंने एक पेपर पे लिख के दे दिया कि मैं आपको पैसे दे दूँगा, ये आपको पकड़ा दिया मैंने, ये डिबेंचर है, मैंने कर्जा लिया है आपसे। तो जो एनी काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट उसे क्या बोला जाएगा? डिबेंचर। अब क्वेश्चन रेज होता है सर एक बॉन्ड वर्ड भी सुना है, तो जैसे रिलायंस लिमिटेड है, तो रिलायंस आपने थोड़ा पढ़ा हो अगर, तो रिलायंस कौन सी कंपनी है? प्राइवेट है बिल्कुल, मतलब पूरा का पूरा किसका है? सोल, किसी ना किसी एक पर्सन या फिर गवर्नमेंट का कोई इसमें हस्तक्षेप नहीं, नहीं है, तो प्राइवेट है। और ऐसे मान लो मैं गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों को मिला के जो बनाते हैं उसको बोलते हैं पब्लिक सेक्टर कंपनी। तो अगर पब्लिक एसबीआई है, एसबीआई में गवर्नमेंट भी है पब्लिक दोनों है, एसबीआई ने अगर डिबेंचर इशू करा तो वो बोलेगा जी मैं तो डिबेंचर नाम नहीं दूँगा, हम तो थोड़े अलग हैं आपसे, तो मैं इसको बॉन्ड बोलूँगा। क्या बोलूँगा मैं? बॉन्ड। लेकिन वही रिलायंस ऐसे पैसे इकट्ठा कर रहा है तो वो बोलेगा भाई मैं तो आपसे अलग हूँ, तो मैं अपने उसको क्या नाम दूँगा? डिबेंचर। तो डिबेंचर और बॉन्ड अलग अलग नहीं होता, डिबेंचर और बॉन्ड क्या है? एक ही है, बस पैसे को इकट्ठा करने का तरीका है अलग अलग। इसके ऊपर एक फिक्स परसेंटेज होता है। अभी आपको मैंने ईबीआईटी, ईपीएस, ईबीआईटी, ईएटी करवाया था। सबसे पहले क्या माइनस हुआ था? किस पे? डिबेंचर पे। तो सबसे पहले राइट होता है इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर का, फिर राइट आता है प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड, लास्ट में किसका राइट आता है? इक्विटी का। तो आप लॉन्ग टर्म डेप्ट भी ले सकते हो, लॉन्ग टर्म यानी लंबे समय के लिए, या तो डिबेंचर से पैसा इकट्ठा कर सकते हो, या फिर बैंक से लोन ले सकते हो, या पब्लिक डिपॉजिट से ले सकते हो। थर्ड ऑप्शन होता है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। बताओ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होता है? किसी को पता? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, स्पेशलाइजेशन छोड़ दो आप, क्या है ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होगा?
गिरवी रख के जो चीज।
कर्जा लेना, कर्जा होता है गिरवी रख के क्या होता है, फर्क क्या है? ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कहीं आपने देखा है? बताओ कोई एग्जांपल। मुथूट फाइनेंस, तो क्या खासियत है उसमें? जो
गोल्ड सोना रख के आप कोई सी ज्वेलरी वेलरी रख के
लोन ले सकते हो अपने एसेट्स को दे।
अच्छे खासे
वो तो बैंक में भी किया जा सकता है, तो बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में क्या डिफरेंस रह गया?
बैंक में ज्वेलरी रखते हैं।
रखते हैं।
सभी नहीं रखते ना यार।
देखो अब सिंपल सा डिफरेंस देखो, बैंक के अंदर हमारे पैसे भी जमा किए जाते हैं और लोन भी लिए जाते हैं, उसको बैंक बोलते हैं। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वाले आपके पैसे जमा नहीं करेंगे। आप जाओगे मुथूट फाइनेंस में, बोलेगा मेरे पास एक लाख रुपए जमा कर लो, वो बोलेंगे नहीं कर सकते। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सिर्फ कर्जा देने का काम करता है और बैंक जो है वो दोनों काम करता है, कर्जा लेने का भी और कर्जा देने का भी। तो यही मेजर डिफरेंस रहता है इसमें। तो हम क्या सीख रहे हैं कि जब बिजनेस चलाएँगे तो बिजनेस चलाने के लिए आपको पैसे की जरूरत है, तो पैसे की जरूरत को आप पूरा कहाँ से कर सकते हो? ऑनर फंड से, इक्विटी से कर सकते हो, प्रेफरेंस से कर सकते हो, रिटेन अर्निंग से कर सकते हो। दूसरा किससे कर सकते हो? डिबेंचर से। डिबेंचर क्या होता है? एक कंपनी का लोन लेने का तरीका है। यहाँ पे एक फिक्स परसेंटेज। इन तीनों में डिफरेंस क्या है? ये सिक्योर्ड होता है और ये अनसिक्योर्ड रहता है, ठीक है ना। बैंक लोन तो सबको पता है भाई बैंक लोन क्या है। इसके बाद पब्लिक डिपॉजिट क्या होता है, जैसे कि एग्जांपल दूँ मैं तो सहारा, सहारा इंडिया का नाम आपने सुना होगा। बहुत सारी कंपनी क्या करती है, आप मेरे पास पैसे जमा कर दो और हम आपको बैंक से बेहतर रेट पे ब्याज देंगे। तो आपने जो जमा कर दिया तो आप सब हो एक पब्लिक, और एक कंपनी के पास जमा कर दिया तो इसको क्या बोलेंगे? पब्लिक डिपॉजिट बोलेंगे। स्पेशलाइजेशन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ये वो इंस्टीट्यूशन होता है जो कि कर्जा देने का काम करता है। इसमें काफी सारे नाम है, मैंने स्टार जिस जिस पे बनाए ये सारे इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अंदर जैसे कुछ नाम है आपका, जैसे कि आईडीबीआई है आपका, आईएफसीआई है, तो ये सारे फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस हो गया, ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। तो इसमें से क्या आएगा, बेसिकली स्टार बनाया, फुल फॉर्म आएगा इसमें से। आईएफसीआई आ गया, फुल फॉर्म क्या है, आईसीआईसीआई आ गया, इसका फुल फॉर्म क्या है, आईडीबीआई आ गया, फुल फॉर्म क्या है, एसएफसीआई आ गया, फुल फॉर्म क्या है। तो इसके फुल फॉर्म अभी हम देख लेंगे, मैंने ज्यादा इसको डिटेल में नहीं लिखा। यहाँ पे क्या सीखना है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वो इंस्टीट्यूशन होता है जो कि लोन प्रोवाइड करता है और उसमें कौन-कौन से लिस्ट है बस वो हमें एक बार देखना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला था ऑनर फंड क्लियर है, दूसरा कौन सा था हमारा लॉन्ग टर्म डेप्ट, लंबे समय के लिए लिया जाता है, नॉर्मली ये डिबेंचर बैंक लोन है। बाकी पब्लिक डिपॉजिट स्पेशलाइजेशन, इसे इंपॉर्टेंट इसलिए टिक किया, इसके फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे, ठीक है। और यहाँ पे डिबेंचर आपका नॉर्मली आगे भी डिस्कस करेंगे, चैप्टर नंबर टू में डिबेंचर डिटेल में है हमारा।
आगे है शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म कौन सा होता है हमारा, इसको ध्यान से देखना, बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, फिर एडीआर जीडीआर फिर हमारा कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा। शॉर्ट टर्म होता है जो कि हम एक साल से कम के लिए लें, यानी ये वाला पार्ट है, एक साल से कम के लिए कर्जा लें। कौन कौन सा हो सकता है एक साल से कम के लिए कर्जा लिया जा सकता है? हो सकता है हमारा एक तो बैंक के थ्रू, बैंक के थ्रू क्या हो सकता है, बैंक ओवरड्राफ्ट। बैंक ओवरड्राफ्ट आप सबको पता है, जब हमारे अकाउंट में पैसे नहीं होते फिर भी हम पैसे को निकाल लेते हैं तो उसे बोलते हैं बैंक ओवरड्राफ्ट। ये सिर्फ बिजनेसमैन को फैसिलिटी दिया जाता है और इसके लिए हम एक स्पेशल अप्रूवल लेते हैं। मान लो आपने आज दुकान, एक बिजनेस ओपन किया, आपने पचास हजार रुपए बैंक में रख रखा है, आपने चेक काट के दे दिया साठ हजार का, तो आपका चेक बाउंस हो जाएगा। लेकिन आप बैंक मैनेजर से बात करो, सर हमने बिजनेस ओपन किया, हमें ऐसी फैसिलिटी दो कि पचास होते हुए मेरे साठ हजार रुपए का चेक भी निकल जाए, बदले में जो दस हजार एक्स्ट्रा दे रहे हो उसके ब्याज ले लेना। अगर आप मुझसे कांटेक्ट करोगे बैंक मैनेजर से, बैंक मैनेजर फिर क्या बोलेगा, आपको कुछ डॉक्यूमेंट मंगवाएगा, आपके पास कितना स्टॉक होता है दिखाओ, आपका बिजनेस कैसा चल रहा है ये दिखाओ। तो बैंक मैनेजर आपको बोलेगा चलो हम ऐसा कर देंगे, तो आपके अकाउंट में ये स्पेशलिटी हाईलाइट कर देगा। तो आपने पचास हजार का अकाउंट में बैलेंस है और चेक कितने का पास करवा लिया, जो दस हजार जो एक्स्ट्रा निकला ना, इसे बोलते हैं बैंक ओवरड्राफ्ट। एक है कैश क्रेडिट। कैश क्रेडिट में क्या होता है, आपके अकाउंट में <clears throat> जैसे देखो कैश क्रेडिट को समझते हैं, आपने एसबीआई में, एसबीआई में अकाउंट खुलवाया है और मैं करंट अकाउंट की बात कर रहा हूं, ठीक है ना। टाइप ऑफ अकाउंट हम बैंकिंग चैप्टर में देखेंगे। करंट अकाउंट पता है, जो बिजनेसमैन अकाउंट ओपन करवाते हैं वो कौन सा अकाउंट होता है, करंट अकाउंट। और एसबीआई के बाद दूसरा हमारा जो है, मानते हैं कि एसबीआई से मैंने करंट अकाउंट और इसमें मेरे अकाउंट नंबर है, मान लेते हैं two three four account number, last के डिजिट मैंने बता दिया। मैं बैंक के पास गया और बैंक से मैं बोलता हूं सर मेरा पचास हजार का चेक है और मेरा साठ हजार रुपए निकल जाना चाहिए, ऐसी फैसिलिटी अवेलेबल करवा दो। उसने बोला डन, हो जाएगा। तो आप जो चेक काट के दोगे वो जो इस अकाउंट नंबर का चेक है वही चेक काट के दोगे, तो आपके अकाउंट में पचास हजार बैलेंस है, आपने चेक काटा कितने का, साठ हजार का, आपके अकाउंट का बैलेंस क्या हो जाएगा, माइनस टेन थाउजेंड। ये तो हो गया बैंक ओवरड्राफ्ट। लेकिन कैश क्रेडिट क्या होगा, बैंक वाले बोलेंगे अच्छा आपको ऐसी फैसिलिटी चाहिए एक्स्ट्रा पैसे निकल जाए, कितने तक एक्स्ट्रा आप उम्मीद करते हो बताओ। आपने बोला सर एक लाख रुपए तक निकल जाए, तो बैंक वालों ने एक अकाउंट और ओपन कर दिया आपका, मान लेते हैं टू थ्री फाइव, नया अकाउंट है ये, न्यू अकाउंट नंबर है, और इसमें एक लाख रुपए डाल दिए बैंक वालों ने।
बैंक वालों ने क्या करा, एक लाख डाल दिया। इसका कोई चेकबुक नहीं होगा, इसका कोई एटीएम नहीं होगा, सिर्फ इसका एक इंटरनेट बैंकिंग दे देंगे आपको। आपको अगर मान लो पचास हजार अकाउंट में बैलेंस है, आप साठ हजार निकालना चाहते हो तो आप एक काम करो, दस हजार यहाँ से पहले यहाँ ट्रांसफर करो। दस हजार ट्रांसफर करोगे तो यहाँ ऑटोमेटिक बैलेंस कितना हो गया, पचास था पहले, दस इस अकाउंट से निकाल के कितना हो गया, साठ हो गया। यहाँ कितने बच गए, नब्बे हजार, और अब साठ का चेक निकल जाएगा आपका। अगर आप ऐसा करोगे ना, पचास में ही साठ का काट दोगे तो चेक फिर बाउंस हो जाएगा। भले ही आपके पास पैसा अलग पड़ा हुआ है, लेकिन वो तो दूसरे अकाउंट में है ना। आपके अगर पीएनबी में पैसा पड़ा है और आप एसबीआई का चेक काटोगे और एसबीआई में पैसे नहीं तो बाउंस तो होगा ही। तो कैश क्रेडिट क्या होता है, एक अलग अकाउंट खोल के उसमें पैसे डाल दिए जाते हैं जितने की रिक्वायरमेंट है, वो भी आपके एलिजिबिलिटी देख के। उसके बाद आपको लगता है इतना पैसा देना है तो पहले उसमें उसमें शिफ्ट करो, फिर चेक काट दो। लेकिन बैंक ओवरड्राफ्ट क्या है, उसी अकाउंट में फैसिलिटी अवेलेबल है। जैसे एक लाख का लिमिट ले लिया, आप चेक काट दो उसी अकाउंट का अपने आप निकल जाएगा, आपको इधर से उधर शिफ्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। बाकी जितना भी एक्स्ट्रा पैसा आप यूज करोगे बैंक वालों का, उस पर आपको ब्याज देना पड़ेगा। तो इन दोनों में डिफरेंस पता चला क्या? काफी लोगों को डिफरेंस ही नहीं पता होता है कैश क्रेडिट में और बैंक ओवरड्राफ्ट, दोनों देखो एक ही जैसा है, लेकिन फर्क इसमें, इसमें अकाउंट ओपन होता है, पहले हम पैसे शिफ्ट करते हैं तो इस तरीके से हमारा काम होता है। जितने भी आपने सुना होगा आपका मुद्रा योजना, आपने सुना होगा, बैंक में भी गए होंगे तो मुद्रा योजना है आपका, जिसके अंदर छोटे व्यापारी को आपको लोन दिया जाता है। तो लोन आपको पैसे नहीं मिलेंगे, आपका कैश क्रेडिट अकाउंट खोल के डाल दिया जाएगा, फिर इस तरीके से डील होगा। तो शॉर्ट टर्म में देखो सबसे पहले क्या था, बैंक ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट क्लियर हो गया। एक होता है शॉर्ट टर्म लोन, बैंक से गए और बैंक से बोला मुझे आप एक काम करो नौ महीने के लिए कर्जा दे दो और फिर हम अपना बिजनेस को चलाएँगे, एम्प्लॉय वगैरह को सैलरी देना है। तो बैंक वालों ने बोला ठीक है आपको नौ महीने के लिए कर्जा दे देता हूँ। इसका एक अलग अकाउंट नंबर दे दिया दो सौ छत्तीस और इसमें पैसे डले हुए हैं। एक आपको नौ महीने के लिए कर्जा मिला एक लाख रुपए, यहाँ पैसे डला हुआ है। आप इस पैसे को इस्तेमाल करो या ना करो, इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा। लेकिन इस वाले में आपको एक लाख दे दिया, आपने दस हजार इस्तेमाल किया तो ब्याज किस पे दोगे? ये फर्क है शॉर्ट टर्म लोन में और कैश क्रेडिट में। तो बेटर कौन सा है हमारा? तो जब भी लोन लेने की कोशिश करो लाइफ के अंदर तो हमेशा कोशिश करो कि हमें कैश क्रेडिट मिल जाए, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगर आप लोन लोगे तो ब्याज चलता रहेगा, यूज करो चाहे मत करो। तो ये तीनों में फर्क है। बैंक ओवरड्राफ्ट आपके अकाउंट से पैसे निकल गया, कैश क्रेडिट दूसरा अकाउंट में पैसे डाल देते हैं लेकिन पूरे पे ब्याज नहीं देना, जितना इस्तेमाल करोगे शॉर्ट टर्म लोन आपको एक और अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा और उसके अंदर पैसे डाल दिए जाएँगे, आप इस्तेमाल करो, पूरे पे ब्याज लगेगा। समझ में आया? Inter corporate deposit ICDS important है ये। ये होता क्या है, मान लेते हैं हम रिलायंस और टाटा। रिलायंस और टाटा दोनों एक अलग-अलग कंपनी है। अब रिलायंस को जरूरत है, वो बैंक के पास नहीं गया पैसे लेने, वो टाटा से बोलता है यार तुम्हारे पास पैसा एक्स्ट्रा है तो मुझे दे दो, मेरे से ब्याज ले लेना, लेकिन दो महीने तीन महीने के लिए चाहिए या छह महीने के लिए चाहिए या जब चाहिए होगा तब दे दूँगा मैं आपको, आप एक दिन पहले बता देना मुझे। तो रिलायंस एक कंपनी है और ये एक दूसरी कंपनी है। इस कंपनी ने अगर इससे उधार लिया तो इसे बोलते हैं इंटर। इंटर का मतलब होता है दूसरे में। तो एक कंपनी दूसरे कंपनी, कॉर्पोरेट का मतलब होता है जितने भी लिमिटेड कंपनी है ना या प्राइवेट लिमिटेड, इसको कॉर्पोरेट बोला जाता है जो कंपनी होता है। तो इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट, तो इसने क्या करा, रिलायंस ने डिपॉजिट ले लिया। किससे डिपॉजिट ले लिया? टाटा से। तो इसे बोलते हैं इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट। तो इसके ऊपर कर्जा है, इसको पैसे की जरूरत थी, पैसा इसने इंतजाम कर लिया। क्या बैंक के पास गया? नहीं गया। क्या इक्विटी शेयर करें? नहीं किए। तो अगर किसी कंपनी टू कंपनी कोई पैसा हम लेन देन करें तो उसे हम बोलते हैं इंटर कॉर्पोरेट। ये तीन तरीके का होता है हमारा, एक तीन महीने का हो सकता है, छह महीने का हो सकता है और ऑन डिमांड हो सकता है। अगर तीन महीने और छह महीने की बात करूँ, तीन महीने के लिए आप लोगे तो आपको ब्याज देना पड़ता है, रेट फिक्स है, नहीं तो रेट फ्लक्चुएट भी हो सकता है बारह परसेंट, इस पे पंद्रह परसेंट और इस पे दस परसेंट रेट है ये, ठीक है ना। आपका जो तीन महीने के लिए अलग-अलग रेट है, जितने लंबे टाइम के लिए आप पैसा बैंक में एफडी करोगे उतना ज्यादा रेट मिलेगा। तो जरूरी नहीं है रिलायंस टाटा हो, मान लेते हैं एबीसी लिमिटेड और पीक्यूआर लिमिटेड। अब पीक्यूआर लिमिटेड को जरूरत है, उसने तीन महीने के लिए पैसे ले लिए, तो बताओ इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट किसके लिए माना जाएगा? पीक्यूआर लिमिटेड ने पैसा लिया है तो इसके लिए माना जाएगा, ठीक है ना। तो जब कंपनी टू कंपनी आपस में पैसे एक्सचेंज कर ले तो वो इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट होता है। अब मान लो रिलायंस, मान लो रिलायंस जो है वो किसी और से ले ले, जैसे आप हो, आपसे बोला भाई मेरे पैसे की जरूरत है, आप एक काम करो पचास हजार दे दो, और आपका एक नॉर्मल पार्टनरशिप फर्म है, आपसे ले लिया, तो वो इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट में नहीं होगा, वो माना जाएगा पब्लिक डिपॉजिट के अंदर माना जाएगा। यानी दोनों का ही कंपनी होना जरूरी है, और दोनों जब आपस में डील करें तो उसे बोलते हैं in inter corporate deposit, corporate company से रिलेटेड।